सैफ अली खान की आक्शिन थ्रिलर फिल्म देवरा पार्ट वान सिनेमा घरों में रिलीज हो गई है हाला कि सैफ अपनी फिल्म की वज़े से नहीं, अपने एक बयान की वज़े से सुर्खियां बटोर रहे हैं दरसल उन्होंने हाल ही में राहुल गांधी की तारीफ की है उन्होंने राहुल गांधी के बारे में जो कहा हूँ अब सोशिल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रहा है सैफ से पूछा गया कि उन्हें किस तरह का राजनीता पसंद है इस पर सैफ ने कहा मुझे बहादूर राजनीता इमानदार राजनीता पसंद है इसके बाद सैफ से पूछा गया कि उन्हें प्रधान मंतरी नरेद्र मोधी दिल्ले के पुर्व सीम अर्विंद केश्रिवाल और राजनीता बहादूर और इमानदान लगता है सैफ ने इस सवाल का जवाब देते हुए कहा मुझे लगता है कि ये तीनो राजनीता बहादूर है लेकिन जो राहूल गानदी ने किया है वो कमाल है एक समय ऐसा था जब लोग उनकी कही बातों को हलके मे लेते थे हाला कि उन्होंने बहुत ही मज़ेदार तरीके से और बहुत महनत से इस सोच को बदला है राहूल के प्रसंसक सेफ के विडियो को सोचिल मीडिया पर जम कर शेयर किया जा रहा है फिल्हाल आपका असपल क्या कहना है हमें कॉमन्ट करके जरूर बताएं ऐसी ही और खबरों से हमेशा अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आया हो तुब लाइक और शेयर करना ना भूलें